क्या हार्दिक पांड्या की गलती की वजह से हारा भारत या फिर बल्लेबाजों ने भारत को हराया? कौन से कारण थे भारत की हार के दूसरे टी ट्वेंटी I match में? वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले मैच में हार के बाद दूसरे में भी टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा है और नतीजा ये कि अब सीरीज में टीम इंडिया दो शून्य से वेस्टइंडीज के मुकाबले पीछे है। पांच टी ट्वेंटी I matches की सीरीज है, हार्दिक पांड्या कप्तान है और दूसरे मैच में भारत को दो विकेट से हार का सामना करना पड़ा। इससे पहले पहले मैच में चार रन से भारतीय टीम हारी थी और दूसरे मैच में उम्मीद थी सभी को कि भारतीय टीम वापसी करेगी और वेस्टइंडीज को कहीं ना कहीं इस मैच में हरा देगी, लेकिन फैंस की उम्मीदों को बड़ा झटका लगा जब भारतीय बल्लेबाजी तो हमने देखा ही जिस तरह से फ्लॉप रही। एक सौ बावन रन बनाए भारत ने ज़रूर बीस ओवर में, तिलक वर्मा का अर्धशतक भी आया, उनके करियर का पहला अर्धशतक था ये, लेकिन इसके अलावा कोई भी बल्लेबाज भारत का बड़ी पारी नहीं खेल पाया। खासकर अगर सूर्य कुमार यादव की बात करें तो वे भी रन आउट हो गए। इसके अलावा संजू सैमसन सात रन बना पाए और शुभमन गिल भी सात रन का ही योगदान दे पाए। ईशान किशन ने हालांकि बीस से पच्चीस रन बनाए थे, ऐसा ही उनका कुछ स्कोर था, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, लेकिन इतना ही उनका स्कोर था और भारत ने एक सौ बावन रन बनाए इस मैच में। लेकिन वेस्टइंडीज़ पूरी तरह से इस मैच में फ्रंट फुट पर नजर आई। अट्ठारह दशमलव पाँच ओवर में वेस्टइंडीज़ ने इस टारगेट को चेज कर लिया। पूरन पूरी तरह से फॉर्म में थे, बड़े हिट्स लगाए उन्होंने और पूरी जीत में उनका योगदान रहा। लेकिन हार्दिक पांड्या की कप्तानी को लेकर सवाल उठ रहे हैं कि उन्होंने बॉलिंग के चेंजेस यहाँ पर ठीक तरीके से नहीं किए। उन्होंने हालांकि मैच के बाद जो हार का कारण था, हार का दोषी भारतीय बल्लेबाजों को बताया कि अगर एक सौ साठ से सत्तर रन भारतीय बल्लेबाजों ने बनाए होते या टीम इंडिया ने बनाए होते तो ये मैच कहीं ना कहीं टीम इंडिया जीत सकती थी। अब बात कर लेते हैं उस ओवर की, यूजी चहल के उस ओवर की जिसके बारे में सबसे ज़्यादा बातचीत हो रही है। सोलहवां ओवर युजवेंद्र चहल लेकर आए, इस ओवर में तीन विकेट गिरे। रोमारियो शेफर्ड रन आउट हो गए, उसके बाद जेसन होल्डर और शिमरन हेटमायर को यूजी चहल ने आउट कर दिया। भारत ने एक सौ उनतीस के स्कोर पर सोलहवें ओवर तक वेस्टइंडीज के आठ विकेट चटका दिए थे। तो भारत इस मैच में पूरी तरह से वापसी कर चुका था। लेकिन इसके बाद जो मेन कॉज है वो यही बताया जा रहा है कि हार्दिक पांड्या ने आखिर यूजी चहल का जब एक ओवर बाकी था तो उन्हें क्यों एक ओवर नहीं करवाया। अट्ठारहवां ओवर यहाँ पर अर्शदीप सिंह लेकर आए और उन्नीसवें ओवर में मुकेश कुमार ने गेंदबाजी की और इसी ओवर में वेस्टइंडीज ने मैच फिनिश कर दिया। अब इसी को लेकर सारे एक्सपर्ट्स हैं, जो फैंस हैं, वो यही सवाल उठा रहे हैं कि यूजी चहल जब अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे तो उन्हें आखिर में आपने ओवर क्यों नहीं दिया। वेल, एक ये तो एक कारण रहा, इसके अलावा बल्लेबाजी का कारण हमने आपको बता ही दिया। वेल, क्या आपको क्या लगता है कि अगर यूजी चहल को एक ओवर और दिया जाता तो क्या वे भारत को ये मैच जिता सकते थे? अभी तक के जो मैच हमने देखा उसी के अकॉर्डिंग तो यही पॉइंट सबसे सॉलिड लग रहा है जो सब बता रहे हैं कि अगर ऐसा होता तो भारतीय टीम इस मैच को जीत सकती थी। लेकिन अब मैच तो भारत हार चुकी है, दो शून्य से सीरीज में पीछे है। अब नेक्स्ट मैच में क्या चीज़ें हैं जो टीम इंडिया लेकर आएगी, किस तरह के प्लेइंग कॉम्बिनेशन के साथ उतरेगी, क्योंकि बल्लेबाजी दोनों ही मैचेस में देखा खास कमाल नहीं कर पाए हैं जो भारत के स्टार बल्लेबाज जिनको कहा जाता है।
अब देखना होगा कि क्या चेंजेस अगले मैच में देखने को मिलते हैं। Rahul Dravid and team management क्या चेंजेस लेकर आते हैं, बॉलिंग में क्या चेंजेस होंगे, बल्लेबाजी में टॉप ऑर्डर में क्या बदलाव देखने को मिलेंगे, ये बड़ा सवाल रहेगा। वेल, हमने आपको बताया, इनमें से आपको क्या लगता है कौन सा वो कारण रहा भारत की हार का? आप अपना टेक हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर साझा कीजिएगा। अगर आपने मैच देखा है तो ऑफकोर्स देखा ही होगा तो, और बाकी की जो स्पोर्ट्स अपडेट्स हैं उनके लिए आप ऑफकोर्स देखते रहिए एनडीटीवी स्पोर्ट्स।